नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम, स्वागत है मेरे चैनल में। आज आपके साथ दीपावली की स्पेशल एक ऐसी टिप शेयर करूँगी, अगर आप इसका अपने घर में इस्तेमाल करते हैं तो पूरा घर सच में चमक जाएगा। तो बिना देर करे हुए आज की बेहतरीन सी टिप आप ज़रूर देखिए और अपने घर में इसको अप्लाई करें। और आज की जो सबसे स्पेशल टिप है वो है पानी से दिया जलाना। देखिए, जब हम दीपावली में दिए जलाते हैं ना तो बहुत सारा तेल बर्बाद होता है, तो आज हम पानी से ही दिया जलाएंगे। यकीन मानिए ये दिया पूरी रात जलेगा, बुझेगा नहीं। तो आप इस टिप को देखना बिल्कुल ना भूलें। तो आपसे आज फिर वही एक निवेदन करूंगी कि आप देश दुनिया के किस कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने शहर या गांव का नाम जरूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको thank you बोल सकूं। और आज का thank you जाता है स्वाति जी को जसपुरा से, जसपाल जी को छत्तीसगढ़ से और पुष्पा गुप्ता जी को फतेहपुर से। आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद कहूंगी और आज की टिप स्टार्ट करूंगी। और देखिए, आज के वीडियो में थोड़ी बहुत आवाज़ आ सकती है क्योंकि दीपावली का टाइम है, सब बच्चे बाहर पटाखे जला रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ी बहुत आवाज़ परेशान कर सकती है, तो उसके लिए मैं आपको अभी से सॉरी कह देती हूँ। और आज की पहली टिप स्टार्ट करती हूँ। देखिए, पहली टिप है हमारी इस तरह के बैग को लेके। हम लोगों के पास इस तरह के बैग होते हैं जिसको हम आने जाने में तो कैरी करते ही हैं, साथ ही साथ ये छोटे छोटे जो बैग होते हैं स्पेशली सेलिंग बैग, इनको हम जब भी मार्केट जाते हैं, कहीं भी छोटी सी जगह भी जाते हैं ना, तो इनको कैरी करना बिल्कुल नहीं भूलते, क्योंकि इसमें हमारी सारी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं। अब ये बैग जितने सुविधाजनक होते हैं उतनी ही ज़्यादा इनके अंदर बैड स्मेल होती है, क्योंकि हम इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखते हैं जिससे कि इनके अंदर से बदबू आने लग जाती है। तो आज आपको एक छोटी सी टिप बताऊंगी। देखिए, हम सब के पास इस तरह के आइसक्रीम के स्पून रहते हैं। मार्केट से अधिकतर जब आइसक्रीम लाते हैं ना, तो ये स्पून हमको फ्री में ही मिल जाते हैं, इनका हम ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते, फेंक देते हैं। तो आज आपको इस वुडन स्पून की एक ऐसी टिप बताऊंगी कि आप सच में खुश हो जाएंगे। आपको क्या करना है, इस तरह के आइसक्रीम के चम्मच लेने हैं, इसमें परफ्यूम डालना है या फिर इत्र लगा लें, कोई भी चीज़ यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। और इस तरह के जो पर्स होते हैं ना, उसमें एक एक चम्मच डाल के रखें। यकीन मानिए इतनी बढ़िया खुशबू आती, इतनी बढ़िया फ्रेगरेंस होती है, जब भी आप इस चैन को खोलेंगे ना, आपका दिन बन जाएगा। यकीन मानिए ये टिप आप ज़रूर आजमाइएगा। इस लकड़ी की चम्मच की एक और बढ़िया सी टिप बताऊंगी। देखिए, हम अधिकतर बाहर घूमने चले जाते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, हस्बैंड ऑफिस जाते हैं, कई बार कई ऐसी जगह होती है जहाँ पे हमको परफ्यूम लगाना अलाउ नहीं होता है। उस टाइम पे आप इस वुडन स्पून में इस तरह से परफ्यूम लगाएं और जेब में इस तरह से रख लें। आप देखेंगे कि आप इतनी भीनी भीनी खुशबू से पूरा दिन भरे रहेंगे कि जो भी आपके आसपास से निकलेंगे वो आपकी एक बार तारीफ तो ज़रूर करेंगे। तो ये छोटी सी टिप है, आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। तो अब देख लेते हैं एक और बहुत बढ़िया सी टिप। देखिए, हम सब लोग नेल पेंट तो लगाते हैं और अभी फेस्टिव सीजन है, अभी तो हम सब लोग नेल पेंट लगाते ही लगाते हैं, लेकिन एक दिक्कत आ जाती है जब भी हम नेल पेंट लगाते हैं ना, तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है और वो कौन सी खास चीज़ है अभी आपको दिखाने वाली हूँ। तो आपको सबसे पहले तो ये बता दूँ कि आप जब भी नेल पेंट लगा रहे हैं तो आपको नेल पेंट सेक करना ज़रूरी है, क्योंकि ये नेल पेंट काफ़ी दिनों से रखी रहती है, जम जाती है, तो आप एक बार सेक करके लगाएंगे ना तो इसका कलर बहुत बढ़िया आता है।
और अब बात कर लेते हैं उस प्रॉब्लम के बारे में जो आज आपको मैं टिप बताने वाली हूँ। तो जब हम नेल पेंट लगाते हैं तो अपने अंगूठे को इस तरह से इस बॉटल के ऊपर रख लेते हैं और इस तरह से हाथों में कुछ निशान पड़ जाते हैं। तो ये निशान ना पड़ें, क्योंकि ये निशान बहुत गंदे लगते हैं, आसानी से छूटते नहीं हैं। तो ये निशान ना पड़े इसके लिए हमको सबसे पहले अपने हाथों में वैसलीन लगाना है। उसके बाद आप इस बोतल को कैसे भी बंद कर लें, कहीं भी कोई भी निशान नहीं पड़ने वाला। देखिए मैं इस तरह से फिंगर से अब बंद करूंगी, इस तरह से नेल पेंट लगाऊंगी, उसके बाद आपको दिखाऊंगी कि ये जो हमारे अंगूठे में नेल पेंट के निशान पड़ गए थे ना, अब उस तरह के निशान बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। और अगर हल्का सा निशान लग भी गया तो आप दूसरे हाथ से या फिर किसी कपड़े से हल्का सा पोंछ देंगे ना तो सच में इंस्टेंट खत्म हो जाएंगे। अभी हाथों में बिल्कुल भी चिपकने वाले नहीं हैं। और ये देखिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी हाथ से मैंने अब इस बोतल को कवर करके रखा था। आप देख सकते हैं अंगूठे से मैंने जब कवर किया था ना तो कैसे निशान पड़ गए। अब मैंने वैसलीन लगाई तो बिल्कुल भी निशान नहीं आए। तो आप भी बस ये छोटी सी टिप अपनाएं। वैसे भी जब हम वैसलीन हाथों में लगाते हैं तो हाथ बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, ठंड में हमको लगाना भी चाहिए। तो बस ये छोटी सी टिप आज ही आप अपना लें। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी हो। अब देख लेते हैं दीपावली की बहुत ही खास टिप, और नेक्स्ट टिप तो इससे भी बेहतरीन है। तो ये देखिए हम लोग सब अपने घर में दीपावली में मिट्टी के दिए जलाते हैं। दिए जलाने भी चाहिए, लेकिन आप दियों को इस तरह से पानी में ज़रूर डालें। जैसे दिए मार्केट से लाते हैं, सबसे पहले आप इनको 10 से 15 मिनट के लिए इस तरह पानी में गला दें। जैसे ही आप इन दिया को पानी में डालेंगे ना तो आप देखेंगे कि पानी से बबल आने लग गए। अगर आप इस दिया को पानी में नहीं गलाएंगे तो जब आप दीपावली के दिन इनमें तेल डालेंगे ना तो तेल की मात्रा बहुत ज़्यादा लगेगी। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें अपना के हम अपने घर के ढेरों पैसे बचा सकते हैं, मेहनत बचा सकते हैं और बहुत ही सफाई के साथ सारा काम कर सकते हैं। अब हम जब ये दिया स्टार्टिंग में गलाते हैं तो इस पानी में बबल आते हैं। 10-15 मिनट बाद पानी शांत हो जाता है। तो आप इस दिया को इस तरह हल्के हाथों से पोंछते हुए धोते हुए एक सूखे कपड़े में या फिर किसी जालीदार बर्तन में निकाल के रख लें। और आप चाहें तो इनको धूप में रख सकते हैं आधा घंटा के लिए या फिर फैन के नीचे 1 से 1.5 घंटे के लिए रख दें, जिससे क्या होगा, इस दिए की ठंडक खत्म हो जाएगी, पानी अच्छे से सूख जाएगा। और बस आप इस दिया को फिर दीपावली के दिन आराम से जलाइए, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो ये छोटी-छोटी सी टिप है जो बहुत पुराने ज़माने से चली आ रही हैं और हमको भी इनको अपनाना चाहिए। आजकल क्या हो रहा है, सबकी लाइफ में बहुत ज़्यादा भाग दौड़ लगी है, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हमसे मिस हो जाती हैं। तो अगर हम समय रहते सारी चीज़ें कर लेते हैं तो काफ़ी काम सुविधाजनक हो जाते हैं और फिर त्योहार वाले दिन हमारे ऊपर कोई बर्डन नहीं रहता। तो ये देखिए सारे दिए सूख चुके हैं और अब हम इनको दीपावली में आराम से जला सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हो।
अब मैं बताऊँगी आज की सबसे खास टिप। मैंने आपसे बताया था कि आज हम पानी से दिया जलाएँगे और ये दिया पूरी रात जलेगा और आपके तेल की भी बचत होगी। तो चलिए आज देख लेते हैं सबसे अमेजिंग टिप। यहाँ पे मैंने दो दिए लिए हैं। इसी तरह आप बहुत सारी मात्रा में दिया जला सकते हैं। आज मैं केवल आपको दो दिए जला के दिखाऊँगी। सबसे पहले तो इस दिया को आप उस जगह रख दें जहाँ पे आपको दिया जलाना है, क्योंकि इस दिया को बाद में हिलाना नहीं है और इसमें अच्छे से पानी भर दें। फिर आपको लेना है सरसों का तेल। आप तेल से, घी से, जिस चीज़ से भी दिया जलाना चाहते हैं, आप उस चीज़ को यहाँ पे ले लें और केवल चौथाई चौथाई चम्मच इस पानी में डाल दें। देखिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल का इस्तेमाल किया है, तो केवल पाँच से छः ड्रॉप ही तेल मैंने एक दिए में डाला है। इस तरह देख सकते हैं कितना छोटा सा स्पून है और मैंने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ही ऑयल डाला है। ये देखिए, अब हमको लेना है रुई की बत्तियाँ। सबसे पहले आपको ऑयल में इस तरह से रुई की बत्तियाँ डाल देनी है और फिर आपको हल्के से निचोड़ देना है, क्योंकि इतनी ज़्यादा तेल वाली बत्तियाँ हमको इसमें बिल्कुल भी नहीं रखनी। ये देखिए मैंने इन बत्तियों को थोड़ा थोड़ा निचोड़ दिया। अब हमको इस पानी वाले दिए में इन बत्तियों को इस तरह से रख देना है। आप ध्यान से देखते जाएं, आप भी एक बार में ही ये काम परफेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि मैं इसका हमेशा इस्तेमाल करती हूँ। ये देखिए मैंने इन दिया में बत्तियों को डाल दिया है। अब हमको इन बत्तियों में आग लगा देनी है। ये देखिए, अब आप यकीन मानिए ये दिया इतनी देर तक जलेगा और इतने सुंदर लगते हैं कि जो लोग भी देखेंगे वो हैरान तो होंगे ही होंगे, साथ ही साथ लोगों को विश्वास भी नहीं होगा कि आपने ये दिया पानी से जलाए हैं। तो इस दीपावली में ये छोटी सी टिप अपनाएं और अपने घर में पानी वाला दिया जलाएं। तो होप करती हूँ आज की पूरी टिप बहुत ज़्यादा पसंद आई हो, अच्छे से समझ में आई हो। तो आज के इस बहुत ही अमेजिंग से वीडियो को यहीं एंड करूँगी। आपसे फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी और बहुत सारी किचन टिप्स के साथ। तब तक take care and bye bye.